मुझे लगता है आपने अपनी पढ़ाई के दौरान गणित में कभी न कभी फलन यानी फ़ंक्शन के बारे में पढ़ा होगा। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे तरीके से फलन को समझाना चाहता हूँ जो उन सभी तरीकों से सरल है जिसे आपने अभी तक पढ़ा है। और फिर हम इसे सदिश यानी वेक्टर्स और रैखिक बीजगणित यानी लीनियर अलजेब्रा की कुछ संकल्पनाओं यानी कॉन्सेप्ट से जोड़ना चाहते हैं। वास्तव में फलन एक समुच्चय मतलब सेट के सदस्यों और दूसरे समुच्चय के सदस्यों यानी मेंबर्स के बीच का संबंध होता है। आइए यहाँ एक समुच्चय x लेते हैं और इस समुच्चय x के सारे सदस्यों को समुच्चय y के सदस्यों से संबद्ध यानी एसोसिएट करते हैं। चलिए मान लेते हैं कि यह समुच्चय x है और यह समुच्चय y है। यहाँ y छोटा नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने इसे ऐसा बनाया है। वास्तव में फलन इनके बीच का एक संबंध यानी रिलेशन होता है। अगर हम समुच्चय x के किसी भी सदस्य को लेते हैं, मान लेते हैं कि हम इस सदस्य को लेते हैं, हम इसे एक बिंदु के रूप में देख सकते हैं। अब अगर हम इस फलन के लिए समुच्चय x का कोई सदस्य लेंगे तो हमें समुच्चय y का एक सदस्य मिलेगा, जो कि x के सदस्य से संबद्ध है। हम कह सकते हैं कि फलन x के सदस्य को y के सदस्य से प्रतिचित्रित मतलब मैप करेगा, और वास्तव में इसका मतलब समुच्चय x के एक सदस्य को y के किसी अन्य सदस्य से संबद्ध करना है। और इसी प्रकार अगर हम यहाँ पर कोई और बिंदु लेते हैं तो फलन इसे y के किसी अन्य सदस्य या फिर उसी सदस्य से भी संबद्ध कर सकता है। या साधारण शब्दों में हम कह सकते हैं कि यह संकेतन यानी नोटेशन एक समुच्चय x की दूसरे समुच्चय y के प्रति चित्रण यानी मैपिंग को दिखाता है। शायद आप सोच रहे हैं कि यह तरीका बहुत अमूर्त मतलब एब्स्ट्रैक्ट है, तो ये उस फलन को कैसे संबद्ध करेगा जिसे हम पहले पढ़ चुके हैं? अब हम एक ऐसे फलन को लेते हैं जिसे आप पहले भी हल कर चुके हैं, जैसे कि x का फलन f बराबर x का वर्ग। आइए देखते हैं हम इसे संकेतन में कैसे लिखेंगे। हम कह सकते हैं कि यह फलन पारंपरिक तरीके से लिखा हुआ है, जहाँ इसे f से प्रदर्शित किया गया है, लेकिन हम f के स्थान पर g भी लिख सकते हैं, यानी कि इसे x का फलन g भी कहा जा सकता है। ज़रूरी नहीं है कि यह हमेशा f के रूप में ही मिले। इस स्थिति में फलन f वास्तविक संख्याओं मतलब रियल नंबर्स का प्रतिचित्रण है और फलन की परिभाषा के अनुसार x के स्थान पर किसी भी वास्तविक संख्या को लिख सकते हैं। हम इसे सिर्फ़ पूर्णांकों यानी इंटीजर्स या सम संख्याओं यानी इवन नंबर्स या सम पूर्णांकों तक ही सीमित रख सकते हैं, लेकिन ये फलन परिभाषा का एक हिस्सा है। हम यहाँ वास्तविक संख्याओं से प्रतिचित्रित होने वाले फलन को परिभाषित कर रहे हैं। हम यहाँ कोई भी वास्तविक संख्या लिख सकते हैं और वो संख्या सभी वास्तविक संख्याओं से प्रतिचित्रित होगी। तो इस स्थिति में अगर x एक वास्तविक संख्या है तो ये स्वयं से भी प्रतिचित्रित होगी, जो पूरी तरह से वैध है।
वास्तव में वास्तविक संख्याएँ हमेशा प्रत्येक दिशा में जा सकती हैं, लेकिन अगर ये वास्तविक संख्याओं के लिए है तो हम कह सकते हैं कि ये फलन प्रतिचित्रण r के प्रत्येक बिंदु को शामिल करता है और इसे r के ही किसी दूसरे बिंदु से प्रतिचित्रित करता है। अब ये इसके प्रत्येक बिंदु को शामिल करता है और इसे पूर्ण वर्ग यानी परफेक्ट स्क्वायर से संबद्ध करता है। मैं आपको फलन के बारे में एक बहुत सूक्ष्म संकेतन देना चाहता हूँ। इसके बारे में मैंने तब सोचा था जब मैंने पहली बार फलन के प्रश्नों को हल किया था। आप फलन को इस प्रकार भी समझ सकते हैं। मान लीजिए फलन कहता है, यदि आप मुझे एक x देते हैं तो मैं उसका वर्ग करता हूँ और आपको x का वर्ग दे रहा हूँ, और यह सत्य भी है। आप यहाँ पर यही तो कर रहे हैं। लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि मैंने x को किसी अन्य संख्या में बदल दिया है। आप शायद इसे इस तरीके से भी देख सकते हैं, और वास्तव में इसे देखने का यह सबसे अच्छा तरीका हो सकता है। लेकिन गणितीय परिभाषा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वो x को x के वर्ग से संबद्ध करने से कहीं ज़्यादा अधिक है। इसलिए ये फलन को प्रदर्शित करने का दूसरा संकेतन है। तो अब हम कह सकते हैं कि ये दोनों कथन सर्वसम यानी आइडेंटिकल हैं। इस कथन से शायद आप परिचित नहीं होंगे, लेकिन इसकी सहायता से आप प्रतिचित्रण या संबद्धता को ज़्यादा बेहतर तरीके से सीख सकते हैं। जबकि इस कथन से मुझे लगता है कि हम x को किसी मशीन में रख रहे हैं जो x को x का वर्ग बनाने का काम करती है या x को किसी भी चीज़ में बदल सकती है। और इस संकेतन का तात्पर्य वास्तविक प्रतिचित्रण यानी एक्चुअल मैपिंग से है। यह संकेतन हमें बताता है कि अगर हम किसी वास्तविक संख्या x का फलन लेंगे तो यह उस संख्या को किसी दूसरी वास्तविक संख्या x के वर्ग से संबद्ध यानी एसोसिएट करेगा। मैं मानता हूँ आपने पहले भी थोड़ा बहुत पारिभाषिक शब्दावली यानी टर्मिनोलॉजी को देखा होगा, जिसके अनुसार हम कह सकते हैं कि हम जिस समुच्चय यानी सेट को प्रतिचित्रित कर रहे हैं वो प्रांत यानी डोमेन कहलाता है और ये फलन की परिभाषा का एक हिस्सा है। एक फलन निर्माता के रूप में मैं आपको बताना चाहूँगा कि प्रत्येक वैध इनपुट वास्तविक संख्याओं का एक समुच्चय होना चाहिए। अब जिस समुच्चय को मैं प्रतिचित्रित करूँगा उसे सहप्रांत यानी कोडोमेन कहते हैं। ज़ाहिर है अब आप प्रश्न करेंगे, जब हमने ये सारी बातें बीजगणित की दूसरी कक्षा में सीखी थी तो उस दौरान हमने कभी इस सहप्रांत शब्द का इस्तेमाल नहीं किया था। हमें परिसर के बारे में तो पता है, क्योंकि जब हम नौवीं या दसवीं कक्षा में थे तब हमने परिसर यानी रेंज शब्द पढ़ा था। आइए देखते हैं ये सहप्रांत परिसर से किस तरह संबंधित है। ये एक बहुत ही सूक्ष्म संकेतन है। हम कह सकते हैं कि सहप्रांत एक समुच्चय है जिसे आप प्रतिचित्रित कर रहे हैं, और इस उदाहरण में ये सहप्रांत है। इस उदाहरण में वास्तविक संख्याएँ ही प्रांत और सहप्रांत हैं। अब प्रश्न ये है कि परिसर इससे कैसे संबंधित है। हम कह सकते हैं कि सहप्रांत एक ऐसा समुच्चय है जिसे शायद प्रतिचित्रित किया जा सकता है। यहां ज़रूरी नहीं कि हम सहप्रांत के हर बिंदु को प्रतिचित्रित करें। मैं बस ये कह रहा हूँ कि ये फलन आमतौर पर इस समुच्चय के सदस्यों को उस समुच्चय के सदस्यों से प्रतिचित्रित कर रहा है।
मान लेते हैं कि परिसर एक उपसमुच्चय है। हो सकता है यह सहप्रांत के बराबर है, ये कोई उपसमुच्चय भी हो सकता है। एक समुच्चय खुद का उपसमुच्चय भी होता है और किसी समुच्चय का हर सदस्य अपने स्वयं का सदस्य भी होता है, इसलिए ये स्वयं का एक उपसमुच्चय है। इसलिए हम कह सकते हैं कि परिसर यानी रेंज सहप्रांत का उपसमुच्चय यानी सबसेट है, जिसे फलन वास्तव में प्रतिचित्रित कर रहा है। चलिए एक उदाहरण लेते हैं। मान लेते हैं कि हम फलन g को परिभाषित कर रहे हैं और ये वास्तविक संख्याओं के समुच्चय से किया गया एक प्रतिचित्रण यानी मैपिंग है। मान लेते हैं कि ये r का वर्ग से r का प्रतिचित्रण है, या यूँ कहें कि हम यहाँ आंकड़ों का क्रमित समुच्चय यानी दो ट्यूपल्स लेते हैं और इसे r से प्रतिचित्रण करते हैं। आइए अब g को परिभाषित करते हैं। हम इसे अलग अलग तरीकों से कर सकते हैं। अब हम यहाँ g के दो मानों यानी टू वैल्यूज़ को शामिल कर रहे हैं। मान लेते हैं कि ये दो मान x, y या यूँ कहें कि x1, x2 हैं। चलिए इसे वैसे ही करते हैं। तो अब x1, x2 का फलन g हमेशा दो के बराबर होगा। हम कह सकते हैं कि ये r का वर्ग से r को किया गया प्रतिचित्रण है, लेकिन ये हमेशा दो के बराबर होगा। अब मैं इसे किसी दूसरे संकेतन में लिखता हूँ, क्योंकि शायद आपने ऐसा नहीं देखा होगा। हम कह सकते हैं कि फलन g x1 और x2 के किसी बिंदु को बिंदु दो से प्रतिचित्रित करता है। ऐसा करने से प्रतिचित्रण को समझना थोड़ा आसान हो जाता है। आइए देखते हैं कि सही संकेतन को पाने के लिए हमारा प्रांत क्या है और वास्तविक संख्या यानी रियल नंबर क्या है। यह हमारी फलन परिभाषा का एक हिस्सा था। मैंने बताया था कि हम r का वर्ग से प्रतिचित्रण कर रहे हैं, इसलिए हमारा प्रांत r का वर्ग है। अब देखते हैं कि हमारा सहप्रांत यानी कोडोमेन क्या है। हम कह सकते हैं कि सहप्रांत वो समुच्चय है जिसे हम संभवतः प्रतिचित्रण कर रहे हैं और ये फलन परिभाषा का एक हिस्सा है। तो परिभाषा के अनुसार ये सहप्रांत है, इसलिए हमारा सहप्रांत r है। आइए अब देखते हैं कि हमारे फलन का परिसर यानी रेंज क्या है। हम कह सकते हैं कि परिसर मानों यानी वैल्यूज़ का समुच्चय है जिसे फलन वास्तव में प्रतिचित्रित करता है। इस स्थिति में हम हमेशा इसे दो से प्रतिचित्रित करते हैं, इसलिए यहाँ परिसर दो होगा। अगर हमें इसे दर्शाना होता तो हम इसे इस तरह नहीं बनाते, बल्कि हम इसे कार्तीय तल यानी कार्टेशियन स्पेस की तरह बनाते। लेकिन मैं यहाँ आपको सिर्फ़ एक अमूर्त संकेत यानी एब्स्ट्रैक्ट नोशन दे रहा हूँ, जो यहाँ r का वर्ग है। अगर वास्तव में हमें r को बनाना होता तो हम इसे एक संख्या रेखा यानी नंबर लाइन के रूप में बनाते। आइए इसे यहाँ मज़े के लिए करते हैं। वास्तव में हम इसे इस तरह नहीं लिखते हैं। तो अब हम r को किसी सीधी रेखा यानी स्ट्रेट लाइन के रूप में बना सकते हैं। तो ये समुच्चय r है। हम इसे इस तरह भी बना सकते हैं, लेकिन मान लेते हैं कि ये समुच्चय r है। अब हम कह सकते हैं कि हमारा फलन g यहाँ से किसी भी बिंदु को बिंदु दो पर प्रतिचित्रित कर सकता है।
यहाँ दो फलन r में सिर्फ़ एक छोटी सी बिंदु है। हमारा फलन g r का वर्ग में कोई भी बिंदु यानी पॉइंट या कोई भी निर्देशांक ले सकता है। यहाँ यह बिंदु तीन कॉमा ऋणात्मक पाँच है। यहाँ यह कुछ भी हो सकता है। यह हमेशा r में बिंदु दो को प्रतिचित्रित करता है। अगर हम इस बिंदु के बारे में सोचते हैं तो यह बिंदु दो को प्रतिचित्रित करता है और फलन g भी हमेशा यही करता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि g का सहप्रांत सभी वास्तविक संख्याएँ हैं, लेकिन इसका परिसर सिर्फ़ दो है। चलिए एक और उदाहरण देखते हैं जो दिलचस्प हो सकता है। मान लेते हैं कि कि h एक फलन है जो r का वर्ग से r की घात तीन तक जाता है। यहाँ हमें थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ फलन h r का वर्ग से r की घात तीन तक जाता है। अब हम कह सकते हैं कि यहाँ x1, x2 का फलन h बराबर हम यहाँ h को हायर डायमेंशन स्पेस में प्रतिचित्रित कर रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ x1, x2 का फलन h बराबर इस r की घात तीन में हमारा पहला निर्देशांक x1 जमा x2 है, दूसरा निर्देशांक x2 घटा x1 है और तीसरा निर्देशांक x2 गुणा x1 है। आइए अब देखते हैं कि हमारा प्रांत, परिसर और सहप्रांत क्या है। तो परिभाषा के अनुसार हमारा प्रांत ठीक यहाँ है और परिभाषा के अनुसार हमारा सहप्रांत ठीक यहाँ r की घात तीन है। ध्यान दें, हम यहाँ द्विविमीय मतलब टू डायमेंशन से त्रिविमीय मतलब थ्री डायमेंशन या तीन घटकों यानी थ्री कंपोनेंट्स वाले तल में जा रहे हैं। लेकिन हम हमेशा x1, x2 के कुछ बिंदु को r की घात तीन के कुछ बिंदु से संबद्ध कर सकते हैं। अब यह पता करना थोड़ा कठिन है कि परिसर यानी रेंज क्या है। क्या हम हमेशा हर बिंदु को संबद्ध कर सकते हैं? हो सकता है कि यह सबसे अच्छा उदाहरण नहीं है, क्योंकि यह उतना सरल नहीं है, लेकिन हम r की घात में हर बिंदु को संबद्ध यानी एसोसिएट कर सकते हैं। तो ये हमारा सहप्रांत है और हमारा प्रांत r का वर्ग था। अब हम कह सकते हैं कि हमारा फलन r का वर्ग से r की घात तीन तक जा सकता है, इसलिए ये h है। आप देख सकते हैं कि हमारा परिसर यानी रेंज वैसा नहीं है जैसा आप इसके प्रत्येक निर्देशांक को इस तरह या किसी और तरीके से व्यक्त यानी एक्सप्रेस कर सकते हैं। चलिए एक दूसरा उदाहरण लेते हैं। हम यहाँ x1 और x2 को रखते हुए इसे पता लगा सकते हैं। चलिए इसे हल करते हैं। आइए अब h को लेते हैं और अपने दूसरे संकेतन का प्रयोग करते हैं। तो हम यहाँ h लेते हैं और इसे r का वर्ग के किसी बिंदु से प्रतिचित्रण करते हैं। मान लेते हैं यह बिंदु दो कॉमा तीन है। अब हमारा फलन बताता है कि ये r की घात तीन में किसी बिंदु को प्रतिचित्रित करेगा। हम यहाँ दोनों पदों को जोड़ते हैं, यानी दो जमा तीन तो ये पाँच है।
और अब यहाँ x2 और x1 के बीच का अंतर यानी तीन घटा दो बराबर एक है और यहाँ इन दोनों को गुणा करने पर छह है। इसलिए हम कह सकते हैं कि ये हमारे परिसर में होगा या यूँ कहें कि ये हमारे परिसर का सदस्य होगा। मान लेते हैं कि बिंदु दो कॉमा तीन यहाँ है, जिसे हम त्रिविमीय बिंदु से प्रतिचित्रित कर सकते हैं। यहाँ ये द्विविमीय यानी टू डायमेंशनल की तरह ही बना हुआ है, लेकिन मुझे लगता है कि आप इससे भी समझ जाएँगे। तो ये त्रिविमीय बिंदु पांच कॉमा एक कॉमा छह से प्रतिचित्रित होगा, इसलिए यह निश्चित तौर पर परिसर का सदस्य है। आइए अब देखते हैं अगर हमारे पास r की घात तीन में कोई बिंदु है, मान लेते हैं ये पांच कॉमा एक कॉमा शून्य है, तो क्या ये बिंदु परिसर यानी रेंज का सदस्य है? ये निश्चित रूप से सहप्रांत यानी कोडोमेन का सदस्य है, क्योंकि ये r की घात तीन में है। वास्तव में ये इसमें भी है, इसलिए परिभाषा के अनुसार ये सहप्रांत है। लेकिन देखते हैं कि क्या ये हमारे परिसर में है। यहां पांच दो संख्याओं का योग होना चाहिए और एक दो संख्याओं का अंतर होना चाहिए और शून्य दो संख्याओं का गुणनफल होना चाहिए। हम देख सकते हैं कि यहां पांच योग यानी सम है और एक अंतर यानी डिफरेंस है, क्योंकि हम यहां दो और तीन की बात कर रहे हैं। हमारे पास कोई भी ऐसा नियम नहीं है जिससे इन दोनों संख्याओं का गुणनफल शून्य हो, इसलिए यह परिसर का सदस्य नहीं है। इसलिए हमारा परिसर r की घात तीन में इन सभी बिंदुओं का उपसमुच्चय होगा। अब हम कह सकते हैं कि ऐसी बहुत सी बिंदुएं हैं जो परिसर में नहीं हो सकती हैं और हमारे परिसर में r की घात तीन का बहुत ही छोटा उपसमुच्चय होगा। अब मैं आपको फलनों के बारे में एक और पारिभाषिक शब्दावली यानी टर्मिनोलॉजी से परिचित करना चाहता हूं। यहां ये फलन r का वर्ग में किसी बिंदु को r से प्रतिचित्रित करता है जिसका सहप्रांत r था, और यहां ये फलन जो कि गणित में सबसे आम फलन है, यहां ये भी r को प्रतिचित्रित कर रहा है। वैसे फलन जो r को प्रतिचित्रित करते हैं अदिश मान यानी स्केलर वैल्यू या वास्तविक मान यानी रियल वैल्यू कहलाते हैं। ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे कैसे देखना चाहते हैं, लेकिन अगर ये एक विमीय तल यानी वन डायमेंशनल स्पेस को प्रतिचित्रित करते हैं तो हम उन्हें अदिश मान वाला फलन यानी स्केलर वैल्यूड फंक्शन या वास्तविक मान वाला फलन यानी रियल वैल्यूड फंक्शन कहते हैं, जो उन सभी फलनों यानी फंक्शंस से अच्छा है जिसे आपने अभी तक गणित में पढ़ा है। हो सकता है आप अभी तक सदिश कलन यानी वेक्टर कैलकुलस के बारे में नहीं जानते हैं। अब वैसे फलन जो एक विमीय तल को प्रतिचित्रित करते हैं और अगर r या r के किसी उपसमुच्चय को प्रतिचित्रित करते हैं तो हमें एक वास्तविक मान वाला फलन या अदिश मान वाला फलन मिलता है।
अगर हम r की घात n को प्रतिचित्रित करते हैं, जहाँ n एक से बड़ा है, और अगर आप r का वर्ग r की घात तीन, r की घात चार या r की घात सौ को प्रतिचित्रित करते हैं तो इसका मतलब है कि आप सदिश मान वाला फलन यानी वेक्टर वैल्यूड फ़ंक्शन के बारे में पढ़ रहे हैं। इसलिए यह अंतिम फलन h जिसे मैं यहाँ परिभाषित कर रहा हूँ, एक सदिश मान वाला फलन है। मुझे लगता है कि मैं आगे जो समझाऊँगा उसे समझने के लिए आपको ज़रूरी गणितीय विधि मिल गई है और उम्मीद है कि ये आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होंगी।